हिमाचल प्रदेश युवा कॉंग्रेस चुनाव के संदर्प में एक महत्वपूर्ण गोशना करते हुए भारती युवा कॉंग्रेस ने पुरानी समीती को भंग कर दिया है और नया सदस्यता अभियान शुरू कर दिया है इस घोशना के संबंद में हिमाचल युवा कॉंग्रिस के प्रभारी विनीत कंबोज, हिमाचल प्रदेश युवा कॉंग्रिस के चुनाव आयुक्त साजित तारिक, पियारो उदे गुर्जर और हिमाचल प्रदेश युवा कॉंग्रिस से प्रभारी योवेश हंडा ने प्र प्रक्रियाओं को निश्पक्षता और पारदर्शिता के साथ संपन किया जाएगा ताकि सभी उम्मिदवारों को समान अफसर मिल सके अभी पांच तारीक से नॉमिनेशन शुरू होंगे पांच से लेके चौदा तक रहेंगे नॉमिनेशन और उसके बात जो मेंबर्शिप की डेट होगी मेंबर्शिप के साथ ही ऑप्शन आएगा जो भी साथ ही जिन्नोंने नॉमिनेशन किया उनको सेलेक्ट करने का तो मेंब और खुद अपने जिसको भी वोट देना जाते हैं मेंबर्शिप के साथ ही उनलाइन वोट दे पाएंगे और एक विशेश तोर पर मैं बात बताना चाहता हूँ कि जो परफॉर्मेंस लिश्ट बनाई जाएगी परदेश के लिए जिन लोगों ने पहले अच्छा काम किया पिछली कमेटी में उन लोगों को रखा जाएगा क्योंकि अब ये आईवाईसी की एक अपनी एप है विद आईवाईसी आप उसके उपर पूरा चुनाव होगा और हर चीज से ये सिक्योर है और एक एक चीज देखी जाएगी और सिर्फ वोटर आईडी जिनके पास है वोई साथी मेंबर बन पाएंगे और वोई साथी वोट डाल पाएंगे इसमें टार्गेट तो नहीं रखा गया है पर कोशिश रहेगी भी जाद से जादा यूवाईस साथियों को इसके साथ जोड़ा जाए ये मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो पूरा प्रोसेस है ये डाई से तीन मिने गाए पूरा प्रोसेस तो इसमें अभी फर्ष्ट फेज में नॉमिनेशन की डेट दी गई है जो पांस से चोड़ा तारिक रहेगी उसके बाद मौसम को देखते हुए जो मेंबरशिप की डेट है उसके बाद वो आईगी नॉमिनेशन कोई भी साथी कर सकता है जिसकी एज 18-35 साल के बीच में है कोई भी नॉमिनेशन कर सकता है पर परदेश कमेटी के लिए एक परफॉर्मेस लिश्ट आईगी जिसका उसमें नाम होगा वही साथी परदेश का लेक्शन लड़ पाएंगे पर जिला, विदानसवा, ब्लॉप का लेक्शन हमारा कोई भी साथी लड़ सकता है जो साथी हमारे NSUI से पिछली कमेटी में थे और यूथ का लेक्शन परदेश के लिए लड़ना जाते हैं उनके नाम हमें NSUI की जो राष्टिय कमेटी है वहाँ से मिलते हैं तो उनके नाम हम परफॉर्मेंस लिष्ट में रखते हैं क्योंकि जिनोंने NSUI में भी अच्छा काम किया हुआ है उन लोगों को हम मौका देते हैं